हर पल बीते लम्हों की अनुगूंज है, हर पल बीते लम्हों की अनुगूंज है।
नमस्कार श्रोताओं, मैं मंगत राम।
और मैं तपस्या आपका स्वागत करते हैं कार्यक्रम अनुगूंज में।
श्रोताओं, आज के कार्यक्रम का प्रारंभ भारत की उस सुप्रसिद्ध गायिका की आवाज से करते हैं जिन्होंने दशकों तक अपने सुरों के जादू से लोगों को मोहित किया।
जी हाँ, हम बात कर रहे हैं अपने समय की सबसे चर्चित गायिका मल्लिका गज़ल Begum Akhtar की।
सुनने वालों को Begum Akhtar का सलाम। आज तक मैं आपके सामने सिर्फ एक गायिका के रूप में ही हाजिर हुई हूँ। आपसे बातें करने का मौका तो मुझे पहली बार ही मिला है, इसलिए ये कहे बगैर नहीं रह सकती कि मैं बेहद खुशनसीब हूँ जो ऐसे मुल्क में मैंने जन्म लिया जहाँ की फ़ज़ाएँ संगीत से मुअत्तर हैं, जहाँ के लोग फ़न और फ़नकार से मोहब्बत करते हैं।
Begum Akhtar की गिनती भारत के श्रेष्ठतम गजल गायिकाओं में होती है। उन्हें मलिकाए तरन्नुम और मलिकाए गजल भी कहा जाता है। Begum Akhtar अपनी गहरी और दर्द भरी आवाज के लिए अपने चाहने वालों के दिलों पर आज भी राज करती हैं।
Begum Akhtar और गज़ल आपस में इस तरह घुल मिल गए हैं कि अगर उन्हें गज़ल का दूसरा नाम कहा जाए तो शायद गलत नहीं होगा।
सात अक्टूबर उन्नीस सौ चौदह को उत्तर प्रदेश के फैजाबाद में जन्मी अख्तरी बाई फैजाबादी यानी Begum Akhtar का बचपन काफी संघर्षपूर्ण रहा। जब वो छोटी थीं तब उनके पिता घर छोड़कर चले गए। उनकी मां ने बड़ी कठिनाइयों से उन्हें पाला।
ये हमारे लिए बहुत ही तकलीफ़ का ज़माना था। इसी ज़माने में न जाने किसने हमारे घर में आग लगवा दी। घर का रहा सहा जो कुछ भी था जलकर राख हो गया। हमें आज भी याद है कि जब घर में आग लगी थी तो हम दूसरे चबूतरे पे बैठे रो रहे थे और ये सोच रहे थे कि हमें फैज़ाबाद छोड़ देना है। इसने हमें फैज़ाबाद छोड़ने पर मजबूर कर दिया। गया में हमारे माँ के मुंह बोले भाई यूसुफ हुसैन साहब रहते थे। हम उनके पास गया चले गए। हम उन्हें मामू जान कहा करते थे।
Begum Akhtar का रुझान बचपन से ही संगीत के प्रति रहा और वे बड़ी होकर गायिका बनना चाहती थीं। उनके चाचा ने उनके इस रुझान को देखते हुए उन्हें संगीत सीखने को प्रेरित किया।
उस्ताद इमदाद खान उनके पहले गुरु थे। अपने पहले गुरु के बारे में उन्होंने कहा था,
हमारे सबसे पहले उस्ताद पटने के इमदाद खान साहब थे। ये आगरी वाली मलका और कलकत्ते वाली गौहरजान के साथ सरंगी बजाते थे और फैयाज़ खान साहब के साथी थे। उस्ताद तालीम यूँ दिया करते थे, सारंगी छेड़ी और कहा शुरू हो जाओ। <laughs> मुझे याद है कि उन्होंने कामोद से शुरू कराया था। बोल थे, हूँ तो जनमन छांडो, हूँ तो जनमन छांडो। उस्ताद चाहते थे कि हम भी उसी तरह कहें, हमसे बनता नहीं था। वो उलझते थे और मुझे खामखा उलझन हुआ करती थी। छह ही महीने में हमने उनका और उन्होंने हमारा नाक में दम कर दिया।
बाद में उन्होंने उस्ताद अता मोहम्मद खान से और उस्ताद वाहिद खान से भी संगीत सीखा। उनके उस्तादों ने उन्हें कठिन रियाज करवाया, जिसके कारण उन्होंने कठिन से कठिन रागों और गायन शैलियों पर कुशलता प्राप्त की।
मैं दस ग्यारह बरस के सिन में वहाँ कलकत्ते में थी तो खान साहब अता मोहम्मद खान पटियाले वाले, उनको उनसे सीखने के लिए कोशिश की गई और वो मेहरबान हो गए और उन्होंने बड़ी मोहब्बत से मुझे सिखाया। जाड़े के ज़माने उसमें तीन बजे रात को वो उठाते थे और दस ग्यारह बरस का सिनी क्या होता है, उसमें वो उठा के बिठा देते थे और तानपूरा मिला करके सामने रख देते। तो आंख बंद रहती थी, आंख खुलने भी नहीं पाती थी। आ, हालत आखिर में ये हो गई थी कि सो रही हूँ और उन्होंने आवाज़ दिया, मेरा नाम लेके पुकारा कि उठो। बस तो तकिए के ऊपर से सर उठा के आंख बंद और आ करते हुए उठते थे। <laughs> बचपने का ये हालत था। और शौक का भी, वरना दूसरे होते तो कहते हम नहीं गाएंगे, या शौक था इसलिए। उसके बाद एक राग, मुझे उसका नाम नहीं याद आ रहा है, वो शुरू कराया उन्होंने, उसकी अस्थाई याद कराई, तो वो मुझे पसंद नहीं था वो राग। जी हाँ, मजबूरन उनके वो उनकी जिद के नहीं तुमको ये सीखना हुक्म था। मैंने कहा खान साहब मुझसे नहीं होगा। अब वो किसी सूरत से याद ही ना हो, वरना पूरी पूरी अस्थाइयाँ एक पंद्रह मिनट बीस मिनट में वो ठीक करा देते थे। अन्य माशाल्लाह बताने का ये ढंग उनको मालूम था। खैर हमने इनकार कर दिया। उसके ऊपर वो खफा हो गया कि अब मैं बताऊंगा नहीं, गाने ही नहीं बताऊंगा, जो तेरा जी चाहे कर। खैर अब क्या करें, अब हम तानपूरा लिए बैठे आवाज़ लगा रहे हैं, ताने ठीक कर रहे हैं जो बताई हैं, जो पलटे बताए हैं। बड़ी खुशामद की, कहने कि नहीं जब तक तू अस्थाई नहीं याद करेगी उस वक्त तक मैं गाना नहीं बताऊंगा। मजबूरन <laughs> मुझको अस्थाई याद करना पड़ी, माफ़ी मांगना पड़ी, खुशामद करना पड़ी, आखिर में फिर याद करके फिर वो खुश हुए।
स्टेज पर दी गई अपनी पहली प्रस्तुति को याद करते हुए Begum Akhtar ने कहा था,
सबसे पहली दफ़ा मैं जो स्टेज पे आई तो बिहार में ज़लज़ला जब आया था, मगर अच्छा खासा ज़लज़ला आया था, जिसके लिए हिंदुस्तान भर में तहलका मच गया था। कोयटा और यहाँ वहाँ सब बराबर बहुत ही ख़राबियाँ लगी थी। उस ज़माने में मैंने ये बिहार रिलीफ फंड के लिए प्रोग्राम किया था और जितने कलकत्ते में सब आर्टिस्ट थे सबको इनवाइट किया, मगर मौके के ऊपर कोई नहीं आया। सब ने, क्योंकि वो उसके चैरिटी के लिए था, लिहाजा उनका तो कोई फ़ायदा था नहीं, लिहाजा वो नहीं शरीक हुए। आई गई सब हमारे सर पे गई, टिकट वगैरह फरोख्त हो चुके। हम इस कदर परेशान, इतने परेशान कि हम आपको बता नहीं सकते। आखिर में हम रोने लगे। हमने कहा कि हम कैसे, हमने आज तक स्टेज पे गाया नहीं, हम कैसे गाएंगे। तो जो मुंतज़िम थे उन्होंने कहा आप खड़े होकर अनाउंस कर दीजिए कि मैंने जिन जिन लोगों को बुलाया था वो लोग नहीं आए, लिहाजा मैं उनके एवज़ या उनके बदले में आपको दो गज़लें सुनाई देती हूँ। मगर ये बोलना स्टेज के ऊपर यही कार्यदार था।
कार्यदार जी।
<laughs> खैर पहुँचे साहब स्टेज पे, बड़ी पब्लिक वहाँ जमा और हम स्टेज के ऊपर थर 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 हाथ पैर हमारे कप रहे थे कि अल्लाह कैसे गाएंगे हम। हमारे उस्ताद अता खान साहब मौजूद थे। उस्ताद ने हमारे कहा था ठुमरी गाना पहले, उसके बाद गज़ल गाना। हमने हमारे घबराहट के पहले गज़ल शुरू कर दी। अब गज़ल जो शुरू की तो गज़ल चूँकि अच्छी थी और लोग समझदार थे बहुत से, उन्होंने दाद देना शुरू की और उस, उसमें जी लगने लगा। अब वो थरथराहट और वो हाथ पैर यहाँ जो ठंडे हो चुके थे उसमें ज़रा इत्मीनान हुआ दिल को भी।
कुछ कम हो। जी।
खैर हम गाते रहे, एक गज़ल गाई, उसके बाद फिर तालियां पिटने लगी, तालियां बजने लगी, फिर दूसरी गज़ल गाई, उसके बाद फरमाइश हुई दादरा गाओ, दादरा गाया, उसके बाद फिर फरमाइश हुई ठुमरी गाओ, फिर ठुमरी गाया। तो आप यकीन जानिए कि ढाई घंटे मुसलसल पहली दफ़ा स्टेज के ऊपर हम अकेले और कोई नहीं, बस इसी तरह चिल्ला चीख के वहाँ से उठ के चले आए और अल्लाह ने कामयाब कर दिया।
वाह।
Begum Akhtar ने कई नाटकों में भी काम किया, जिसमें वह गाने के साथ अभिनय भी करती थीं। उन्हें बाद में कलकत्ता की ईस्ट इंडिया फिल्म कंपनी में काम करने का मौका मिला।
उनकी पहली फिल्म का नाम था एक दिन का सुल्तान। इसके बाद उन्होंने अमीना, मुमताज बेगम, जवानी का नशा, नसीब का चक्कर फिल्म में अभिनय किया।
Begum Akhtar को महबूब खान की फिल्म रोटी से बहुत शोहरत मिली। इस फिल्म में उनके सह कलाकार सितारा देवी और शेख मुख्तार थे।
Begum Akhtar को मुंबई की चकाचौंध भरी जिंदगी रास नहीं आई और वे लखनऊ वापस आ गईं।
Begum Akhtar अपनी गज़लों की संगीत रचना भी स्वयं करती थीं। रागों पर आधारित गज़लों की संगीत रचना करने में उन्हें महारत हासिल थी।
अब उनका क्या भरोसा, अब उनका क्या भरोसा, वो आए या ना आए, अब उनका क्या भरोसा, अब उनका क्या भरोसा। आए गमे मोहब्बत, आए गमे मोहब्बत, तुझको गले लगा, आए गमे मोहब्बत, आए गमे मोहब्बत।
मशहूर शायर कैफी आजमी से हुई उनकी इस बातचीत में उन्होंने बताया कि गज़लों की ओर उनका रुझान कैसे हुआ।
गज़ल गाने का ख़याल मेरे दिल में यूँ पैदा हुआ कि मेरे वालिद शायर थे और उनको शेर शायरी से ज़ाहिर है कि शायर को जो दिलचस्पी होती है, तो जब मैं गाना गाती थी तो वो हमेशा उठ के चले जाया करते थे। कहते थे ये क्या गज़ल गाओ, कोई गज़ल पढ़ो, सुनने में लुत्फ़ आए। खैर ये होता रहा, मगर मेरा ध्यान इसी तरफ रहा, लाइट म्यूज़िक की तरफ, और हमेशा सीखा मैंने ख़याल, मगर गाया मैंने ठुमरी और गज़ल। कैफ़ी साहब, गज़ल में एक ऐसी कैफियत है, और अच्छे शोरा की गज़लों में तो ख़ासकर, कि अगर वो उस अंदाज से गाई जाए जिस तरह गज़ल गाते हैं, तो मेरा ख़याल है कि इंसान बग़ैर रोए तो नहीं उठना चाहिए उसको।
Begum Akhtar को फिल्मी गज़लें भी बहुत पसंद थीं। फिल्मी गज़लों के बारे में उन्होंने कहा था,
कैफ़ी साहब, लोग ये कहते हैं कि फ़िल्मी गज़लें कुछ समझ में नहीं आती, मगर हम हम इसको सुनने के लिए तैयार नहीं हैं। मसलन लता मंगेशकर ने एक नात गाई है, म्यूज़िक था नौशाद का, बेकस पे करम कीजिए सरकार मदीना।
ये सरकार मदीना।
क्या खूबसूरत तरह से गाई है कि आप यकीन मानिए कि मैं मैं ज़ारो कतार रोती रही हूँ। लोगों का, मैंने क्लासिकल म्यूज़िक जानने वालों का ये कहना है कि फ़िल्मी गाने ऐसे होते हैं ऐसे, मैं मैं इससे मुत्तफ़िक़ नहीं हूँ।
हम्म।
फ़िल्मी गाने भी बाज़ ऐसे होते हैं कि उसी तरह की तासीर रखते हैं कि जिस तरह मसलन मेहंदी हसन को ले लीजिए, मेहंदी हसन का भी कोई जवाब नहीं है इस वक्त, और गाता है जिस तरह फ़िल्मी फ़िल्मी चीज़ें गाता है, गज़लें गाता है, और गज़लें इस तरह गाता है कि सुभान अल्लाह।
जी। जी। हम्म।
आइए अब सुनते हैं Begum Akhtar की आवाज में शायर मिर्जा गालिब की एक गज़ल।
आ, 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 दिल ही तो है न संगो ख़िश्त, दिल ही तो है न संगो ख़िश्त, दर्द से भरना क्यों, दिल ही तो है न संगो ख़िश्त, दिल ही तो है न दर्द से भरना क्यों, रोएंगे हम हजार बार, रोएंगे हम हजार बार, कोई हमें सताए क्यों, रोएंगे हम हजार बार, रोएंगे हम हजार बार, रोएंगे हम हजार।
उन्नीस सौ पैंतालीस में अख्तरी बाई का विवाह इश्तियाक अहमद अब्बासी से हुआ, जो लखनऊ के नवाब खानदान के थे और पेशे से वकील थे। विवाह के बाद अख्तरी बाई का नाम Begum Akhtar हो गया।
विवाह के बाद उन्होंने गायकी छोड़ दी और पूरी तरह परिवार को समर्पित हो गईं। कुछ वर्षों बाद वे काफी बीमार रहने लगीं।
उनके बीमार होने की वजह थी उनका गाना छोड़ना। कुछ पारिवारिक कारण भी थे।
हमारी तो ये हालत थी कि गाना तो दरकिनार हम गुनगुनाना भी भूल गए थे। ऐसा लगता था कि कुछ खो गया है।
बीमार Begum Akhtar को डॉक्टरों ने अपने पहले प्यार यानी संगीत की तरफ वापस लौटने की सलाह दी। Begum Akhtar ने ये सलाह मानी और घर पर ही संगीत सिखाने लगीं।
उन्नीस सौ उनचास में उन्होंने ऑल इंडिया रेडियो लखनऊ पर फिर से गाना शुरू किया। संगीत सम्मेलनों में भी जाने लगीं।
Begum Akhtar ने अच्छी गायकी के बारे में कहा था,
इसलिए मेरे ख्याल से गायकी का जो मकाम है वो सिर्फ इतना है कि अगर दिल पे असर करता है, कोई भी फ़न हो, किसी तरह का हो, फिल्मी म्यूज़िक हो या क्लासिकल म्यूज़िक हो या कोई हो, अगर हमारे दिल पे उसका असर होता है तो हम उसके कायल हैं। अगर असर नहीं होता है तो चाहे वो गुलाम अली खां बैठ के गाएं, चाहे अमीर खां बैठ के गाएं, हमारे लिए बराबर।
Begum Akhtar ने फिर से कुछ फिल्मों के लिए गाया। सन उन्नीस सौ अट्ठावन में फिल्म निर्देशक सत्यजीत रे द्वारा निर्मित फिल्म जल सागर में उन्होंने अंतिम बार फिल्म के लिए गाया।
हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की एक प्रमुख गायन शैली ठुमरी के बारे में Begum Akhtar ने कहा था,
हम समझते हैं ठुमरी ख्याल और राग दोनों से ज़्यादा मुश्किल है, इसलिए कि ठुमरी गाने में सिर्फ सुर और लय का ही ख्याल नहीं रखना पड़ता, बोलों का भी रखना पड़ता है, बोलों की अलग अलग कैफियत का भी रखना पड़ता है। यही नहीं, पूरी बंदिश जो मजमूई कैफियत जो उस मखसूस ठुमरी का मिजाज है, यहाँ तक कि जिस राग में उसे गाया जा रहा है या जिन जिन रागों का उसमें पुट दिया जाता है उनका भी रखना पड़ता है। हम तो यही समझते हैं कि इंसान की तरह ठुमरी के भी एक धड़कता हुआ दिल होता है, जो इन धड़कनों को जान समझ लेगा वही उन्हें सुर और लय के नपे तुले बोलों में ढाल सकेगा और वही हर सुनने वाले को तड़पा देगा।
आइए सुनते हैं Begum Akhtar की आवाज में राग काफी में एक होरी।
ये धूम मचाई कैसी ये धूम मचाई, कैसी ये धूम मचाई, कैसी ये धूम मचाई, कैसी ये धूम मचाई मचाई।
कन्हैया रे कन्हैया हो कैसी दूं ममता रे।
आइए सुनते हैं शास्त्रीय संगीत की समसामयिकता के बारे में Begum Akhtar ने क्या कहा था।
लोग कहते हैं आज के मॉडर्न ज़माने में क्लासिकल म्यूज़िक आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रही है, इसमें आवाम की कोई दिलचस्पी नहीं। मगर ऐसा कहने वाले ये भूल जाते हैं कि गज़ल और उसकी गायकी भी क्लासिकल मौसीकी का ही एक अंग है। इसे आज भी वही मकबूलियत हासिल है जो पहले थी। गज़ल अगर सही ढंग से पेश की जाए तो इसका जादू सर चढ़कर बोलता है। पर इतनी गुजारिश ज़रूर करूँगी, अच्छी हिंदुस्तानी मौसीकी को सुनने, समझने और पेश करने की सलाहियत पैदा कीजिए। अपनी खिदमात के बदले यही मैं आपसे चाहूँगी। आदाब।
Begum Akhtar को सन उन्नीस सौ अड़सठ में पद्मश्री, सन उन्नीस सौ बहत्तर में उन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उन्नीस सौ पचहत्तर में मरणोपरांत उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया।
तीस अक्टूबर उन्नीस सौ चौहत्तर को साठ वर्ष की आयु में महान गायिका Begum Akhtar का निधन हो गया। आपको अनुगूंज की आज की ये कड़ी कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा।
अब हमें मंगत राम को
और तपस्या को दीजिए अनुमति। नमस्कार।
नमस्कार।